गाइस नमस्कार, मेरी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आप में से जिन लोगों ने रविंद्र भारती यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया है BFA एडमिशन के लिए, मतलब BFA entrance exam देने के लिए, आप में से बहुत लोगों का, कुछ लोगों का कुछ डाउट है कि इधर एज लिमिट क्या है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पर मतलब कौन से कौन से डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट वाइज एग्ज़ाम में किस टाइप के आर्ट वर्क आपको बनाने को देंगे। तो इस वीडियो को आप ज़रूर पूरा देखिए, मैं कोशिश करूँगी आपको सारे इन्फॉर्मेशन देने की। जैसा कि आपको ये पीडीएफ मिला होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है आपके कौन से कौन से डिपार्टमेंट मेनली है। चार डिपार्टमेंट जो कि है painting, applied art, sculpture and print making, जो कि है ग्राफिक आर्ट। ठीक है, graphic art and applied art दोनों अलग है। अप्लाइड आर्ट में आपके ग्राफिक डिज़ाइन होते हैं एंड ग्राफिक्स प्रिंट मेकिंग जो लिखा हुआ है इधर सिर्फ ग्राफिक्स प्रिंट मेकिंग, ये सिर्फ प्रिंट मेकिंग है जहाँ पर प्रिंट मेकिंग के वर्क्स होते हैं, लिनो कट, वुड लिनो, ऐसे टाइप के वर्क होते हैं। और इसके अलावा एक और डिपार्टमेंट है हिस्ट्री ऑफ आर्ट, जो कि सिर्फ थियोरिटिकल है, जो लोग हिस्ट्री ऑफ आर्ट में इंटरेस्टेड है वो इधर अप्लाई कर सकते हैं। ये हो गया आपके डिपार्टमेंट। तो इधर सात तारीख तक इस महीने के सेवेंथ जुलाई तक आपके एडमिशन चलेंगे। तो आपने अभी तक अगर नहीं किया है तो कर लीजिए। ये है आपके पोर्टल, ठीक है, online R B U dot net dot in. तो सबसे पहली क्वेश्चन इधर आपके एलिजिबिलिटी क्या है। अगर आपने एच एस पास किया है तो आप कर सकते हो, लेकिन दो साल से ज़्यादा स्टडी ब्रेक आपके नहीं माने जाएंगे। किन लोग, कौन कौन से लोग अप्लाई कर पाएंगे? जो 2024, 2023, 2022, मतलब इस साल और इसके पिछले दो साल में आपने पास किया है क्लास ट्वेल्व, तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। उससे पहले के, मतलब 2021 से पहले के लोग अप्लाई नहीं कर सकते। तो इधर किस टाइप के आर्टवर्क आपको मेनली बनाने को देते हैं, चार डिपार्टमेंट है, सब में ही सब्जेक्ट कंपोजिशन आपके आते हैं। जैसे इस टाइप के पेंसिल से ड्राइंग किया गया कोई भी टॉपिक आपको बोल दिया जाएगा, जो कि पेंसिल से आपको सब्जेक्ट कंपोजिशन बनाना होगा, लाइन ड्राइंग से। एंड इसके अलावा भी जो लोग डिपार्टमेंटल, मतलब जैसे कि पेंटिंग में अलग से वाटर कलर कंपोजिशन भी करने को दे सकते हैं। जो लोग स्कल्पचर में हैं उनको कोई थ्री डी क्ले मॉडलिंग करने को दे सकते हैं। जो लोग अप्लाइड आर्ट और ग्राफिक प्रिंट मेकिंग इस टाइप के डिपार्टमेंट में जा रहे हैं, वहाँ पर आपके पेन एंड इंक या फिर black and white illustration type के ड्राइंग करने को दे सकते हैं। इसके अलावा आप नॉर्मली अगर इस कॉलेज में मतलब एडमिशन के लिए जा रहे हो तो मेनली आपके सब्जेक्ट कंपोजिशन होना ज़रूरी है।
तो एग्ज़ाम में किस टाइप के फेज़ होंगे इधर आपको लिखा हुआ है। फर्स्ट फेज़ में आपके रहेंगे सेवेंटी मार्क्स, जिनमें से फिफ्टी मार्क्स होगा practical test and thirty marks जो होंगे, सॉरी ट्वेंटी मार्क्स जो होंगे वो आपके होंगे एसे राइटिंग, ठीक है। इधर आप देखिए एसे राइटिंग ट्वेंटी मार्क्स का, उधर ही कोई भी टॉपिक में आपको थ्री हंड्रेड या फिर फाइव हंड्रेड वर्ड में एसे राइटिंग करना होगा। एंड फिफ्टी मार्क्स आपके ड्राइंग आर्ट वर्क जो भी आप बनाएंगे उधर उसके ऊपर होगा। डिपार्टमेंट आपको इधर दिखेगा, ठीक है। एंड यहाँ पर अगर आपके सेवेंटी मार्क्स में से जो भी मार्क्स आपके आते हैं उसके ऊपर डिपेंड करके आपके सिलेक्शन होते हैं, फाइनल सिलेक्शन, जिनमें आपके फेज़ टू जो कि वाइवा है, ठीक है, वाइवा में रहेंगे आपके फुल थर्टी मार्क्स। वाइवा के ट्वेंटी मार्क्स आपके रहेंगे कोई भी क्वेश्चन जो भी आपको वाइवा में पूछा जाएगा या फिर आ, कुछ भी आपको करना करने को बोलेंगे उधर, ड्राइंग करने को बोले या फिर कुछ भी दिखाने को बोले। इसके अलावा भी फाइव आर्ट वर्क मिनिमम आपको लेके जाना है आपके खुद के बनाए हुए आर्ट वर्क, ठीक है। ये सारे मिला के आपके ट्वेंटी मार्क्स रहेंगे। एंड एच एस के जो रिजल्ट आपके हैं उसमें से कितने परसेंटेज आपके हैं उसके ऊपर आपके टेन मार्क्स है। अगर आपको सेवेंटी परसेंट है तो सेवन आउट ऑफ टेन, अगर आपने नाइन्टी परसेंट लाई है एच एस में तो आपके नाइन आउट ऑफ टेन, ऐसे करके आपको नंबर मिलेंगे दस में से कुछ एच एस के मार्क्स एंड ट्वेंटी मार्क्स आपके वाइवा के। ये हो गए टोटल हंड्रेड मार्क्स। इससे ही आपका मेन सिलेक्शन होगा। एंड गाइज इसके अलावा एक और चीज़ आपको बता देती हूँ, आपको अप्लाई कैसे करना है। इधर आपको सारे नोटिस प्रोसीड्योर मिलेगा। अगर आप में से कुछ लोग एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट में अप्लाई करना चाहते हो, लाइक आपने पेंटिंग में भी किया है, आपको अप्लाइड आर्ट में भी देना है, तो आप कर सकते हो सेपरेटली, अलग अलग जो मेंशन किया गया है प्रोसीड्योर वो आपको फॉलो करने हैं। एंड डल्ली फील्ड मतलब ठीक से अगर फिलअप नहीं हुआ फॉर्म या फिर जो भी आपने कॉपीज़ दिए हैं वो अगर आपके मैच ना हुई है या फिर कुछ मतलब ठीक से दिख नहीं रहा है फ़ोटो में, तो वो कैंसिल भी हो सकता है। तो आप ध्यान से वो फॉर्म फिलअप कीजिए। सारे के सारे ये इधर आप पढ़ सकते हो क्या क्या आपके प्रोसीड्योर है। एंड कुछ लोगों का एडमिशन को लेके डाउट रहता है तो इधर एडमिशन फ़ीस दिया हुआ है फर्स्ट सेमेस्टर के लिए जो कि है सिक्सटीन सिक्सटी फाइव। तो गाइस मैं आ, सबसे रिक्वेस्ट करूँगी आप लोगों के लिए, मैं बहुत मेहनत से इन्फॉर्मेशन गैदर करके वीडियो लाती हूँ, तो प्लीज़ ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप में से बहुत लोग वीडियो देखते हैं लेकिन देखिए थर्टीन परसेंट सिर्फ सब्सक्राइब करते हैं, बाकी लोग नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।